हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Medstudclass में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं एक बहुत सी इम्पॉर्टेंट और बहुत आ, एक डिफरेंट टाइप की बेबी ड्रॉप्स के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को Subscribe कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। हम जब भी कोई वीडियो बनाते हैं तो दो तरह की, एक दो लैंग्वेजेस में, एक इंग्लिश और हिंदी, ताकि हमारे दोस्तों को मदद पहुंचे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं Protectis के बारे में। तो दोस्तों ये जो Protectis बेबी ड्रॉप्स है, इसको बनाया है रेड्डीज ने, doctor Reddy's company. Doctor Reddy's company standard company है, अच्छी कंपनी है, यानी आप इसका प्रोडक्ट ट्रस्ट कर सकते हो, बहुत अच्छी क्वालिटी प्रोडक्ट का है। तो दोस्तों इसका एक्चुअली मैं बेसिक आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा। आप Protectis के ऊपर देख सकते हो बायोजिया। ये बायोजिया जो कंपनी है एक फ्रांस यानी पेरिस बोलते हैं, जहाँ वहाँ पर एक बेस्ड कंपनी है, जो एक पुराने 40 साल 50 साल पहले इन्होंने एक बैक्टीरिया को ढूंढा था जिसका नाम है lactobacillus reuteri. जो lactobacillus reuteri है दोस्तों, इसको इन्होंने एक मदर्स मिल्क से निकाला था, तो और कोई इससे भी निकाला था। आ, जब मदर्स मिल्क से निकाला था तो इसको बच्चों में दिया गया, जो बेबीज एक्सेसिव क्राई करते हैं, infantile colic कहते हैं, इवनिंग कोलिक कहते हैं, बच्चों का पेट दर्द की वजह से रोता है, तो उसमें जब दिया गया, ये माँ के दूध में पाया जाता था। तो जब ये इसको दिया गया तो बच्चों में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ गया दोस्तों, बच्चों का रोना बंद हो गया, क्योंकि ऐसा होता था कि वो सब चीज़ें नॉर्मल आ जाती थी और आप कुछ भी नहीं दे सकते, एंटीबायोटिक का इंडिकेशन नहीं होता था, पेन किलर आप दोगे तो वो भी इफेक्टिव नहीं रहेगा। तो जब इन्होंने ये जब lactobacillus reuteri तब ढूंढ निकाला, जब इन्होंने माँ के दूध से ढूंढ निकाला, तो ये जब देने के बाद काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आ गए दोस्तों। तो ये Protectis जो ब्रांच है डॉक्टर रेड्डीज़ का, इन्होंने ये खरीद लिया है बायोजिया से और ये मार्केटिंग कर रहे हैं Protectis बेबी ड्रॉप्स बोल के। तो lactobacillus reuteri एक बहुत अच्छा बैक्टीरिया है जो कि हमारे आंत में रहता है, इंटेस्टाइन में रहता है। और ये जो आपका जो दो चीज़ें होती हैं, इसमें आपका इन्फेंटाइल यानी आपके बच्चे का पेट दर्द जो होता है वो बंद कर देता है, और रुटेरी जो होता है ये बैक्टीरिया जब कन्वर्ट होके एक एंजाइम में हो जाता है, जो कि एक बैक्टीरियाज जो जो हानिकारक बैक्टीरियाज होते हैं उनको भी ये मार देता है। तो जिसके वजह से क्या होता है दोस्तों, बच्चे को बहुत जल्द आराम मिलता है, सुकून मिलता है, रोना कम हो जाता है, पेट दर्द कम हो जाता है, फीडिंग अच्छा हो जाता है। अब रही बात ये दोस्तों कि lactobacillus reuteri जो है इसको बनाया, इसका ये आता है बहुत छोटी पैक में, पाँच एम एल की पैक में, लेकिन आप हैरान हो जाओगे जब मैं आपको ये प्राइस बताऊंगा। तो दोस्तों इसका प्राइस जो है, इसका प्राइस है nine fifty rupees M R P, यानी तकरीबन हज़ार रुपये हो गया, हज़ार रुपये को पचास रुपये कम हो जाते हैं बस। तो ये आपको अमेज़न से भी मिल सकता है, आपको या तो डॉक्टर की पर्ची, मैं चाहता हूँ कि आप डॉक्टर की पर्ची के बगैर इस्तेमाल ना करें। और देनी कैसी है, ये आपको यूजुअली दिया जाता है पाँच ड्रॉप्स, ओके, फाइव ड्रॉप्स दिया जाता है दूध पिलाने के बाद। बहुत अच्छा रहेगा और इससे पेट दर्द कम होगा। याद रखिए बहुत छोटी बॉटल है और इसके साथ ड्रॉपर नहीं होगा। मैं दिखाऊंगा आपको खोल के कैसी दिखती है ये, आप देखोगे तो जानोगे। तो दोस्तों ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है tilt shake well, turn the bottle at forty five angle, यानी थोड़ा सा टिल्ट करके five drops day once daily, यानी दिन में five drops, okay. Can be given by spoon, आप चम्मच में डाल कर दे सकते हो, आप डायरेक्ट ब्रेस्ट फीडिंग में डाल सकते हो, आ, आ, लेकिन बॉटल से डायरेक्ट नहीं देना चाहिए। ये दो साल की एक्सपायरी तक आता है और आपको देनी कब तक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको देना होता है मिनिमम सेवन डेज और मैक्सिमम ट्वेंटी वन डेज, यानी कम से कम सात दिन, क्योंकि उसका इफेक्ट जो स्टार्ट होता है आप ही दोगे तो आधे घंटे में आराम हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा सात दिन होगा, क्योंकि नॉर्मल गट फ्लोरा तैयार होगा जिसकी वजह से इम्प्रूवमेंट दिखेगा। तो इसको क्या होगा, आपको थोड़ा टाइम लगेगा और इम्प्रूवमेंट स्टार्ट होगा। तो याद रखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसके अंदर है कि ये पांच ड्रॉप्स दिन में देनी होती है और दूध के साथ देनी होती है और मिनिमम सेवन डेज होती है, ओके। तो चलिए दोस्तों ओपन करके देखते हैं। देखिए दोस्तों ये दिखती ऐसी है, ओके। तो ये मैं ओपन करूंगा, आपको शेक करनी है अच्छे अच्छे से और फिर पांच बूंद, एक दो तीन, ओके। चलिए दोस्तों इसका टेस्ट देखते हैं कैसा है। पानी जैसा है दोस्तों, ओके, लेकिन बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया है, रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, आ, आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। प्लीज़ आपके डॉक्टर की सलाह लें, पूछें कि infantile colic, evening colic को क्या यूज़ कर सकते हो अपने अपने बच्चों में, डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस्तेमाल करें, ओके। तो चलिए दोस्तों, thank you so much. Subscribe कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए।